इस साल समय से पहले पड़ी भीषण गर्मी के कारण कम उत्पादन की वजह से भारत सरकार ने गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दी थी। अब चार महीने बाद प्रमुख धान उत्पादक राज्यों में वर्षा की कमी के कारण धान के रकबे में भी कमी की बात कही जा रही है, जिसे लेकर व्यापारिक वर्ग में काफी बेचैनी बनी हुई है। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी खरीफ फसलों के रकबे की प्रोग्रेस रिपोर्ट के मुताबिक 26 अगस्त तक देश में धान की बुआई रकबे में पिछले साल की तुलना में साढ़े सात फीसद की कमी दर्ज की गई है। वहीं भारत गंगा के मैदानों में स्थित प्रमुख चावल उत्पादक राज्यों में बारिश की कमी के कारण बुआई क्षेत्र में कमी आई है। देश में बड़ी संख्या में किसान फसल लगाने के लिए मानसूनी वर्षा पर निर्भर हैं, क्योंकि उनके पास सिंचाई की अन्य सुविधाओं का अभाव है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक इस साल 1 जून से 2 सितंबर के बीच उत्तर प्रदेश में माइनस चौवालीस फीसदी बारिश दर्ज की गई है। पड़ोसी राज्य बिहार में वर्षा की कमी शून्य से अठतीस फीसदी तो झारखंड में शून्य से छब्बीस फीसद कम है। उधर पंजाब और हरियाणा में भी बारिश जो है वो कम दर्ज की गई है। पंजाब में चौदह फीसदी तो हरियाणा में माइनस नौ फीसदी बारिश कम दर्ज की गई है। विश्व बैंक ने पिछले महीने खाद्य सुरक्षा स्थिति पर एक बयान जारी किया था। उस बयान के मुताबिक भारत में चावल निर्यातक चिंतित हैं। उन्हें आशंका है कि धान के उत्पादन में कमी के कारण सरकार चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा सकती है। अगस्त को जारी विश्व बैंक अपडेट में कहा गया, निर्यातक चिंतित हैं कि कहीं निर्यात प्रतिबंध लागू न कर दिया जाए। वह साख पत्र खोलने के लिए तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और जून से सितंबर 2022 तक 10 लाख टन चावल निर्यात करने के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। इसके अलावा 26 अगस्त को रॉयटर्स की भी एक रिपोर्ट कहती है कि भारत 100 प्रतिशत टूटे चावल के निर्यात को प्रतिबंध करने पर विचार कर रहा है। 13 मई को गेहूँ के निर्यात पर रोक लगने के बाद सरकार ने हाल ही में गेहूँ की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल में करने के लिए गेहूँ के आटे और सूजी के निर्यात पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। 28 अगस्त को विदेश व्यापार महानिदेशालय ने इसकी अधिसूचना जारी की थी। बाजार जानकारों का कहना है कि केंद्र सरकार द्वारा चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने से इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि दरअसल रूस यूक्रेन युद्ध के बाद मक्के की बढ़ती कीमतों ने टूटे चावल को पशु आहार के रूप में इस्तेमाल करने की ओर जाने के लिए प्रेरित किया है। बढ़ती फीड लागत के साथ साथ मांस की कीमतों में भी बढ़ोतरी हुई है। हो सकता है कि इस मौसम में भारत में चावल का उत्पादन कम हो। कुछ प्रमुख चावल उगाने वाले राज्यों में कम बारिश के कारण चालू खरीफ सीजन के दौरान चावल की बुआई पिछले साल की तुलना में छह फीसदी कम है। इसकी वजह से भारत में घरेलू चावल की कीमतें बढ़ रही हैं। रिसर्च बताती है, हालाँकि सरकार के पास चावल का पर्याप्त बफर स्टॉक है, लेकिन भीषण गर्मी के कारण गेहूँ की फसल के नुकसान की वजह से इसकी कम सरकारी खरीद ने चावल पर बोझ बढ़ा दिया है।
उधर भारत में चावल के कम रकबे को अफ्रीका के पूर्वी क्षेत्र में भीषण सूखे के साथ भी मिलाकर देखा जा सकता है। इसका मतलब है कि आने वाले महीनों में चावल के बफर में कमी और स्थानीय चावल की कीमतों में बढ़ोतरी है। हालाँकि All India rice export association की माने तो उन्होंने कहा है कि चावल के निर्यात पर प्रतिबंध की संभावनाओं को लेकर आ रही खबरें न सिर्फ अटकलें हैं, बल्कि लोगों के बीच भ्रम भी पैदा कर रही हैं। उनका कहना है कि यह मीडिया रिपोर्ट्स ही हैं जो दहशत पैदा कर रही हैं। फिलहाल सरकार चावल के निर्यात पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाने जा रही, क्योंकि केंद्र सरकार के पास स्टॉक पर्याप्त है और सरकार को चावल का निर्यात पर किसी भी तरह का कोई प्रतिबंध लगाने की फिलहाल जरूरत नहीं है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के चावल निर्यातकों का भी यही कहना है कि गेहूँ के निर्यात पर पहले से मौजूद प्रतिबंध की तर्ज पर चावल के निर्यात पर प्रतिबंध की संभावना बेहद कम है, क्योंकि कहा जा रहा है कि सरकार ने गेहूँ पर प्रतिबंध तब लगाया जब मुफ्त राशन योजनाओं और पीडीएस पीडीएस के लिए कम स्टॉक पर चल रहा था। वहीं बताया जा रहा है कि चावल का स्टॉक फिलहाल पर्याप्त है। निर्यातकों का कहना है कि साथ ही देश में चावल की उतनी मांग नहीं है जितनी गेहूँ की थी, इसलिए हम दूसरे देशों में निर्यात करते हैं। गेहूँ न सिर्फ प्रमुख फूड है, बल्कि इसके आटे का उपयोग बेकरी और कन्फेक्शनरी के सामानों में भी किया जाता है, जबकि चावल के मामले में ऐसा नहीं है। इन सभी कारकों के साथ निर्यात पर फिलहाल चावल के निर्यात पर प्रतिबंध की कोई भी संभावना बनती दिखाई नहीं दे रही है। Bureau report, market times TV.